Hey beautiful people, what's up guys, welcome back in your own YouTube channel जिसका नाम है jkssb online tutorial। मैं हूं सतीश और जैसे कि हम लोग jkssb के प्रीवियस ईयर एमसीक्यू सीरीज को कर रहे हैं, सो उसी सीरीज को कंटिन्यू करने के साथ साथ आज की इस वीडियो में हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं जिस सब्जेक्ट पे, that is polity section. Okay, so polity sections में से कौन से important questions, not important actually previous exam में पूछे गए क्वेश्चंस कौन कौन से हैं, चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले बता दूं, if you want to join our WhatsApp group for daily update regarding everything, तो आप मैसेज करिए इस नंबर पे seven double zero six double three two seven two four पे, आपको जो WhatsApp Group का जो लिंक है वो प्रोवाइड हो जाएगा। ऑलराइट, तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन पूछा गया है, ये jkpsi exam में क्वेश्चन पूछा गया भाई, और क्वेश्चन में पूछा है as per article fifty three by three, sorry as per article fifty five by three of the Constitution of India, the President of India is elected through which of the following process? मतलब कि आर्टिकल 55/3 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो प्रेसिडेंट इलेक्ट होते हैं वो किस प्रोसेस के थ्रू होते हैं, ठीक है, किस प्रोसेस के थ्रू होते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि जितने भी कैंडिडेट्स हैं, जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, उनको इलेक्शंस के बारे में तो मेजरली हर, हर एक के किस तरह से की जाती है वो तो पता होता ही है, क्योंकि प्रेसिडेंट में से ना डायरेक्ट इनकी टेन्योर, इनकी सैलरी और इनकी आ, क्या बोलते हैं ये अपना जो रेजिग्नेशन है और इनका आ, जो इलेक्शन का प्रोसेस है, ये हर बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर मैं बता दूं, इसका आंसर है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ईजी है, ये jkpsi exam में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन में पूछा है कि Indian parliament system, parliamentary system में जो मेंबर है who is elected for the full term of the Rajya Sabha, जो बंदा कोई एक मेंबर जो इलेक्ट होता है फॉर द फुल टर्म, मतलब पूरे टेन्योर के लिए राज्यसभा के लिए, बताइए वो कितने साल तक, कितने साल तक रहता है राज्यसभा में, कितने साल तक राज्यसभा में अपने अपनी जो सर्विस है वो देता है। तो इसका जो आंसर है that is six year. Okay, next question आपका सब ऑडिटर 2021 में पूछा गया है। क्वेश्चन में पूछा गया है which of the following act of Indian constitution aim at revitalisation, मतलब रिवाइव मतलब फिर से जागरूक करना, मतलब कोई सोई हुई चीज को आ, जान डालना, ऐसे समझ लो, ठीक है, उसका मतलब होता है रिवाइटलाइजेशन। एंड स्ट्रेंथनिंग मतलब कमजोर चीज को उसको स्ट्रॉन्ग करना, स्ट्रेंथ करना, स्ट्रेंथ इन द अर्बन गवर्नमेंट। बताइए भाई कौन सा एक्ट है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जिसका मेन मकसद है कि अर्बन गवर्नमेंट को रिवाइटलाइज किया जाए और स्ट्रेंथन किया जाए, ठीक है। देखो इसका आंसर, इस, इसका आंसर है सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, और 74 से पहले एक अमेंडमेंट एक्ट आती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए अब उसकी बात करते हैं। ये क्वेश्चन आपका अगेन सब ऑडिटर 2021 में पूछा गया है।
नेक्स्ट लास्ट वीडियो में जो लास्ट क्वेश्चन था सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के बारे में बताया, किसके लिए है ये, अर्बन सेल्फ गवर्नमेंट के लिए, ठीक है। एक बार दिखा देता हूँ आपको अगर भूल गया हो, दे देखो ये अर्बन गवर्नमेंट के लिए है, ठीक है, दिख रहा है ना। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन की अगर हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर पूछा है कि which of the following act provide for a Gram Sabha as a foundation of Panchayati Raj system. मतलब कि कौन से एक्ट के अकॉर्डिंगली, कौन सा एक्ट ऐसा प्रोवाइड करता है, क्या प्रोवाइड करता है, ग्राम सभा को एज अ फाउंडेशन, किसकी, पंचायती राज सिस्टम की। किस एक्ट के थ्रू ग्राम सभा को फाउंडेशन जो है वो माना जाता है पंचायती राज सिस्टम का। तो आप सभी को पता है जब भी पंचायत वर्ड हो तो एक ही अमेंडमेंट होती है, that is seventy third amendment act, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है seventy third amendment act of nineteen ninety two, okay. और ये क्वेश्चन सब ऑडिटर एग्जाम में पूछा गया है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि what does article six of the universal declaration of human right deals with. मतलब कि universal declaration of human rights जो हैं उनका, उन राइट्स का जो आर्टिकल सिक्स है वो किससे डील करता है। क्वेश्चन सब ऑडिटर दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया है। भाई मैं जितने भी क्वेश्चन आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ वो सारे के सारे J K S S B previous exam में पूछे गए क्वेश्चन हैं। ये वो क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे गए हैं जिनका एक मतलब है, जो कुछ चाहते हैं आप लोगों से, मैं वही चीज़ें आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। अब बताइए ये आर्टिकल सिक्स जो है, आर्टिकल सिक्स में ह्यूमन राइट के बताइए वो किससे डील जो है वो करता है। That is deal with the right to recognition as a person before the law, okay. What right to recognition as a person before to law. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि which of the following instruct the citizen to protect and preserve natural environment. बताइए ये जो नीचे आपको नाम दिए गए हैं, प्रियम्बल, फंडामेंटल ड्यूटीज, डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स, इसमें से आपको बताना है कि कौन सी ऐसी आ, मतलब फंड, मतलब कौन सा ऐसी एक आ, क्या बोल सकते हैं यार, इनको इंस्टीट्यूट भी नहीं बोल सकते। अच्छा ऐसा समझ लो राइट्स हैं, ठीक है, राइट्स समझ लो या ड्यूटी समझ लो, कौन सी ऐसी चीज़ है, ऐसे समझ लो कौन सी ऐसी चीज़ है जो सिटीजन्स को इंस्ट्रक्ट देती है, इंस्ट्रक्शन देती है किस चीज़ के लिए, कि हमारे नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट एंड प्रिजर्व करके रखे, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, देखो जैसे फंडामेंटल राइट्स हैं हमें दिए हुए हैं कि आ, मतलब हमारे हक की चीज़ें हमें दी हुई हैं, उसी तरह से हमारी कुछ ड्यूटीज़ भी हैं, ठीक है। गवर्नमेंट हमें देती है, सरकार हमें देती है, उनमें से एक ड्यूटी ये भी है कि हमें अपने नेचुरल चीज़ों को हमें प्रोटेक्ट करना है, प्रिजर्व करना है, तो इसलिए इसका जो आंसर है दैट इज़ फंडामेंटल ड्यूटीज़, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का कि which article of the Indian constitution guarantees the quality equality of opportunity in matter of public employment. ये क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया था इंस्टाग्राम पे भी कि कौन सा ऐसा आर्टिकल है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो गारंटी देता है किसके लिए कि इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जाएगी पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में, ठीक है। कौन सा आर्टिकल है वो? इस आर्टिकल का मुझे लगता है मैक्सिमम बच्चों को इसका पता है क्योंकि इंस्टा पे मैक्सिमम बच्चों ने रिप्लाई किया था। इसका कमेंट अगर आपको आंसर पता है तो आप इसका कमेंट जो है वो करोगे, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक तो ज़रूर करोगे भाई, कमेंट करके ज़रूर बताया करो कि आ, इसका आंसर क्या है। अगर आपको पता है तो आंसर ज़रूर बताना। और अगेन बता दूं, अगर आपने अभी तक WhatsApp Group ज्वाइन नहीं किया तो 7006332724 पे अभी मैसेज करो और हमारा WhatsApp Group ज्वाइन करो। Alright, thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.